आपको ना ऐसा लग जरूर रहा है कि 15 साल के lock-in के बाद PPF का पैसा मिलेगा However, आपका शायद 16 साल का compulsory lock-in period हो सकता है क्यूंकि जिस साल में आप PPF account खुलवाते हो उस current financial year को 0th year माना जाता है और अगले साल से 1st year count होता है इसका मतलब यह अगर आपने अपना PPF account 1st May 2021 को खुलवाया है तो 2021 से 22 तक का year count नहीं किया जाएगा April 2022 से पहला year count होगा और उसके 15 साल बाद इस particular date पे आपका पैसा आपको मिलेगा मतलब कि पूरे 15 साल 11 महीन है हाँ, इन extra 11 महीनों का आपको interest जरूर मिलेगा बट आपकी जो maturity date है वो आगे खिसक जाएगी तो आपको अपने plans accordingly बनाने चाहिए एंड एक pro tip, जब भी investment करो PPF में तो हर महीने की 5 तारीक से पहले करना नहीं तो उस महीने के दिनों का interest नहीं मिलेगा next महीने से count होना start होगा